अलमुडब में करोडों की लागत से खुल गया मेडिकल कॉलेज फैकल्टी की कमी से जूज रहा है। एक तरफ मेडिकल छात्रों को पढ़ाने के लिए प्रध्यापक नहीं हैं तो विशेशक डॉक्टर ना होने से मरीज भी भटकने को मजबूर हैं। कॉलेज में 90 सुईकरित पदों के मुकाबले केवल 54 फैकल्टी ही सेवाएं दे रही हैं। कॉलेज के प्रचारे डॉक्टर सीपी बैसोडा ने बताया कि पिछले चार महीने चार इंटर्व्य आरुजित किये गए थे और जल्द ही चार नई फैकल्टी कॉलेज में शामिल होंगी जिससे कुल संख्या बढ़ा कर 58 हो जाएगी। अब्वे पदों की तुल्द में या संख्या अभी भी कम है। जिससे कॉलेज के संचालन पर असर पढ़ रहा है। फैकल्टी की कमी से मेडिकल चात्रों की पढ़ाई और शोद पर प्रतिकूल प्रभाव पढ़ रहा है। कॉलेज प्रशासन उम्मित कर रहा है कि जल्द ही शेश पदों को भी भरा जाएगा ताकि छात्रों को गुणवत्ता पूर्ण शिक्षा प्रदान की जा सके। अल्मुणा से नसीम एहमत की रिपोर्ट के और वोमेल लेटर आ गये हैं तो जल्द ही वो लोग यहां यहां पर जॉइन करेंगे तो इस से जो है कुछ हद तक जो है तक तक कमी जो है दूर हो जाएगा